करके तोड़ फोड़ की जाती है जब इस पस्ट जनादेश के बाद गढ़ बंदन के अंदर तूट की जाती है वेक्तिकत अहम और सत्ता के लिए तो इस जंग की विचित्र परिसित्या उत्पन होती है जो महराश्ट को बाद में देखनी पड़ी परंथू निराधार जो पार्टी मानने के कारण यहां समस्क्राइब में रिटार्मेंट पर आउंगा जो लारु यादव ने बोला है वारिज पठान मैं आप से सवाल पूछता हूं क्या आपको लगता है कि राजनीती में रिटार्मेंट की उमर होनी चाहिए हमारे लिए तो एक तरफ BJP है अबिश भाई हमारे लिए तो ऐसा हो गया है कि हमारे लिए ऐक तरफ aspectsu कल्ड सेकुलर पार्टी है और जहां हमको तो नहीं बुला हम तो इनके लिए political untouchables है मीटिंग पटा के हो आये और सिधा चले गए बीजेपी के अंदर जोइन कर दिये अब हमको जो आज तक बीजेपी की बीटिम बोर रहे थे हो तो officially बीजेपी की बीटिम बन गए अब बात नमबर दो इतना बड़ा काम हो गए आजीत दादा ने 30 से अधा MLA को लेके चले गए बीजेपी को समर्थन दे दिया खुशी की बाती बीजेपी के लिए मगर इस खुशी के मौके पर मोदी जी ने नड़ा जी ने अमिज शा ने एक भी मुबारक बादी ने इदी ट्विट ने की किया कैसा अब खैरियत तो है कि वापिस खेला होने वाला है कुझ अलग से ये तो समझने वाली बात है हमिज भाई अब बात नमबर तीसरी ये मोदी जी ने चार दिन पहले क्या का एंसीपी सबसे फरस्ट पर्टी है सतन हजार क्रणों का गफला कर दिया उन्होंने वह बैंक का मगर उसे के साथ जाके हाथ मिला दिये मोदी ने का ना खाऊंगा ना खाने दूंगा मगर पुरे एंसीपी कोई खा गए वो तो फटनवीज का स्टेट्मेंट दे को दो-दो वीडियो है मैं भेजूँगा भी मैं आपको वाट्सअप पे क्या बोलते हैं फटनवीज एक जगा आई विल सेन अजीद दादा तू जेल इन जेल ऑजीद दादा विल डू चक्की पिसिंग एंड चक्की पिसिंग एंड पिसिंग कांच ले गई वो चक्की अभी उसका क्या होगा चक्की का वो नहीं पता फटनवीज ने वह पीस हैं वीडियो के अंदर का कुझ भी हो जाए अकेला जाना पसंद करूंगा अकेला रहूंगा जिंदगी बर बगर NCP के साथ हाथ नहीं मिलाओंगा आप क्या हो गया हाथ भी मिला लिए गले भी मिल लिए सक्ता में इसलिए मुझे गाना याद आ रहा है ना अभीज भाई पिक्चर का नामे भागा भाग ना बीवी ना ब बतनाम हमको अब देखना यह है कि जो बीटीम कर रहे थे इनका होगा क्या आगे अपने विधायक को पैसे दे करके कुछ करते हैं वह विधायक पहले भी बिहार की राजनीती में आरजेदी और जडियू के साथ रहे हैं वह विधायक वापस अपनी जगह पर गया है और हमने कोई आधी रात किसी को मंत्री नहीं बना दिया वहाँ पे सबको नौ लोगों को बुला करके मंत्री बना दिया उपमुख्य मंत्री बना दिया चार दिन पहले कह रहे थे चक्की पीसिंग और यह बहुत क्राप्ट लोग हैं जी आप समझे नर्म आदर्री प्रधान मं जोडी का दूम वहाँ पन देखिए कि जैसे शामिल हो गए तो अब वह दूद के धूल गया देमन तो विश्व सरमा को आज तक जांच बंद कर दी ऐसे इनुद रातोराट बंत्री पत्री नहीं दे दिया इन्होंने क्या का अभी जूट कि हमने रातोराट किसी को मंत्री नहीं दे दिया गलत बोर रहे हैं बिहार में जब इन्होंने हमारे चार विधाया को तोड़ा जब उनके एमान को खरीदा अब जानकारी रखना है तब कुछ नहीं तब सब अच्छा है अरे सब गंदा है पर शानवास को बनाया वो शामिल हुए है अर्गेडी में चेक करक अरे उसको आधी राध किसी ने मंत्री नहीं बनाया क्या वार इस पथान आप कुछ भी बोलते चले जा रहे हैं वो लोग पहले भी राजीती आपके साथ नहीं करते थी आपका जो प्रदेस अद्यक्स था वो तो जद्यू की राजीती हमेशा करता है आपको वालू भी नह प्रदान मंत्री नहीं बनाया दीरात बुला करके दूसरा पॉइंट प्रधान मंत्री राजनीती में रिटार्मेंट की कोई उमर नहीं होती राजनीती जो लोग मुस्तहधी से करते चले जाए उनके लिए क्या रिटायर नहीं है मनमों तेंग रिटायर हो गए हैं ना रिटायर ओके सुधान शूप आँ वो प्रदान मंतरी के समय कहा था प्रदान मंतरी पत से हटने के बाद उन्होंने भाजपा में कोई पद नहीं रखा था मगर हम कहना चाहते हैं जो लालू प्रसाद यादव जी के बारे में बात करें अभी देखे वो जानते क्या है लालू प्रसाद यादव जी को तो अन्ने रिटायर करते हैं या इनके जैसी जो पार्टियां हैं ये तो शीजिंग पिंग मॉडल पे चलती हैं जैसे अभी नहीं तक रहेंगे हम रहेंगे उसके वाद हमारा परिवार रहेगा तो परिवार तो यह खावत रहेगा वो शाश्वत रहेगा अगर पाइटी रहेगी तो इसलिए इंके यहाँ परिस्थितए नहीं है वारिस जी ने एक बड़ी मज़ेदार बात बोली थी डिपेट के शुरू में कि मुस्लिम समाज की इस्तिती हो गई कि रजिया फस गई गुंडों में कुछ हद तक मैं उनकी बात से सहमत हूँ जिस जंग से बरगला कर सब लोग मुस्लिम समाज को कैप्टिव बनाना चाहते हैं अपने में वो चाहतक सही है मगर वारिस भाई आपके साथ भी सिती जानते क्या है आपका लेना एक ना देना दू महराश्ट में खाम खाम एक कावत हैं बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना बता आप आके खाम खाम में ताली पीट रहे हैं हमारे चार को लेकर चले गए आपका कुछ भी स्टेक नहीं था दो एमेले वाली पार्टी ती मगर आखे आप भाष्णा आइस्ता दे रहे हैं इसलिए तो मैं कह रहा हूँ अब टीवी टिबेट में आए तो कुछ ना कुछ बोलना था मगर एक बात कहूंगा मीज जी जो बात बोली वारिस पठान ने वो तो कलेजे को चीर गई होगी सत्रप्रकास जी के लिए वा भई वा दूसरी पार्टी के मेले आपकी पार्टी में आएं तो तो हिर्दय परिवर्तन और अगर आपके ही या अन्य पार्टियों के लोग दूसरे में चले जाएं तो सहाव वो सबसे बड़ा अपमान तिरसकार और लोकतंत्र की हत्या जब ऐसे आप उधारण देने लगते हैं तो कई बार आइना हमें दिखाने की जरूवत नहीं पड़ती है अपने कर्मों से आपको आइना खुद दिख जाता है जी लेकिन लेकिन यह जो विपक्षी एकता को पलीता लगा मैं इस पर शब्द को बार बार इसने बोल रहा हूं कि लगातार लगता जा रहा है तो वो जो इकठा हुई उससे वो घबराए तो सर मेरा आपसे सवाल है कि जब प्रफुल पटेल ने बोला कि विपक्षी एकता की जब बैठा को रही थी तो मुझे हसी आ रही थी यह लोग कैसे मोधी के सामने लड़ेंगे किसी का एक सांसना है किसी का एक भी नहीं है औ उसको सुनकर तो और ज़्यादा हसी आ रही थी प्रफुल जी अब बाहर निकल कर क्या कह रहे हैं चुकि वो तब दूसरी तरफ चले गए तो उनके बातों को अब सीरियस तो नहीं लेना चाहिए लेकिन प्रेस कॉन्फरेंस में जिस तरह से विपक्षी एकता के तमाम जी और स्टॉलिन जी नहीं थे उसमें एक साथ बैठ करके ये कहा कि हम लोगतंत्र को बचाने के लिए इस सरकार से लड़ेंगे एक कहावत है तीन बुलाए तेरा आए दे दाल में पानी यहां आपने तेरा बुलाए तीन तो पहले ही गायब हो गए और एक मीटिंग से जा जी और सेहमती का लोगतंत्र है बिल्कुल सेहमती और आसेहमती का है लेकिन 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 अबी चीजे और सामने आएंगी जुलाए वाली बैठक तल गई है चीजे अभी और सामने आएगी